नमस्कार विद्यार्थियों, Sharda Bal Niketan उच्च माध्यमिक विद्यालय के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत। हमने पाठ पंद्रह भारतीय संस्कृति पढ़ा। इसके हमने वस्तुनिष्ठ, अति लघुत्तरात्मक और लघुत्तरात्मक प्रश्न किए। आज हम इसके निबंधात्मक प्रश्न करेंगे। आइए देखते हैं पाठ पंद्रह के निबंधात्मक प्रश्न। प्रश्न क्रमांक एक, संस्कृति के बाह्य स्वरूप में किन बातों को स्थान दिया जाता है? उत्तर लिखेंगे, संस्कृति के बाह्य पक्ष में रहन सहन तथा पोशाक आदि पर ध्यान दिया जाता है। भारतीय संस्कृति में जमीन पर बैठना, हाथ से खाना, नहाकर खाना, लंबे ढीले तथा बिना सिले वस्त्र पहनना, नित्य स्नान करना आदि मान्य है। लंबे तथा ढीले कपड़े शरीर को अच्छी तरह ढकते हैं। बेसिले कपड़े, धोती आदि सरलता से धोए जा सकते हैं। सिर ढककर रखने की मान्यता है। मांगलिक कार्यों में प्रकृति तथा वातावरण के अनुरूप वस्तुओं का प्रयोग होता है। आम तथा केले के पत्ते, आम, केला, नारियल, श्रीफल आदि फलों, कमल के फूलों, दूब, घास आदि का प्रयोग पूजा सामग्री के रूप में भारत में होता है। पीपल का वृक्ष, गंगा नदी, हिमालय पर्वत, गरुड़, वसंत ऋतु आदि को भारतीय संस्कृति में महत्ता प्राप्त है। हमारी भाषा में गो से संबंधित शब्दों को बाहुल्य उसी कारण है। भारत गर्म देश है, अतः यहाँ हृदय को शीतल करना मुहावरा प्रचलित है। ठंडे देशों में वार्म रिसेप्शन तथा कोल्ड ट्रीटमेंट बोला जाता है। हिंसक प्रवृत्ति वाले two kill two bird with one stone कहावत का प्रयोग करते हैं। तो भारतीय आध्यात्मिक जन गोरस बेचन हरि मिले, एक पंथ दो काज ऐसा कहते हैं। प्रश्न क्रमांक दो, पतिगृह जाते हुए शकुंतला ने किनसे और क्यों आज्ञा प्राप्त करने की इच्छा व्यक्त की? उत्तर लिखेंगे, महर्षि कण्व अपनी पालित पुत्री शकुंतला को उसके पति के घर भेज रहे हैं। शकुंतला तपोवन के निवासियों से विदाई ले ही रही है, वहाँ के पशु पक्षियों तथा लताओं पेड़ पौधों से भी जाने की आज्ञा चाहती है। तपोवन के पशु पक्षी तथा लता, गुल्म वृक्ष आदि भी तपोवन के जीवन के अंग हैं। शकुंतला तपोवन के पेड़ पौधों को पानी देने के बाद ही पानी पीती थी। वह श्रृंगार प्रिय होने पर भी उनके फूल और पत्ते नहीं तोड़ती थी। उनके फूलने फलने के समय उसको उत्सव का सा आनंद था, आनंद आता था। वह उनको अत्यंत प्रेम करती थी। वे शकुंतला के जीवन के साथी तथा अंग बन चुके थे। अतः तपोवन से अपने पति के घर जाते समय वह उनसे विदा मांग रही है। प्रश्न क्रमांक तीन, भारतीय संस्कृति के प्रमुख अंगों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। उत्तर लिखेंगे, भारतीय संस्कृति के प्रमुख अंग निम्नलिखित हैं। पहला, आध्यात्मिकता। इसके अंतर्गत नश्वर शरीर का तिरस्कार कर लोक सत्य, अहिंसा, तप, आवागमन की भावना तथा ईश्वरीय न्याय में विश्वास आदि सारी बातें हैं। तप, त्याग तथा संयम सभी जीवों को अपने समान समझना, समान मानना तथा सबका हित चाहना भी आध्यात्मिकता है। बिंदु क्रमांक दो, समन्वय की भावना। भारतीय संस्कृति में समन्वय की प्रधानता है। समन्वय के द्वारा विभिन्न संस्कृतियाँ मिल सकी हैं। तुलसीदास ने ज्ञान और भक्ति, शैव और वैष्णव, अद्वैत तथा विशिष्टाद्वैत का समन्वय किया है। बिंदु क्रमांक तीन, वर्णाश्रम को मान्यता। भारतीय संस्कृति में चार वर्णों तथा चार आश्रमों को मानव जीवन तथा समाज को बांटा गया है। इसका उद्देश्य कार्य विभाजन द्वारा समाज में व्यवस्था तथा अनुशासन की स्थापना रहा है। चौथा बिंदु, अहिंसा, करुणा और मैत्री और विनय। करुणा छोटों, मैत्री बराबर वालों तथा विनय बड़ों के प्रति होती है। इसके मूल में अहिंसा की भावना होती है। विनम्रता विद्या से भी श्रेष्ठ माना गया है। प्रकृति प्रेम। भारतीय संस्कृति में प्रकृति से प्रेम करने की शिक्षा दी गई है। पेड़ पौधे, पर्वत, नदियाँ, पशु पक्षी आदि सभी जीवन के अंग हैं। अन्य भारतीय संस्कृति में अतिथि सत्कार की भावना है। इसमें शोक को नहीं, आनंद को महत्ता प्राप्त है। प्रश्न क्रमांक चार, भारतीय संस्कृति में प्रकृति प्रेम की विशेषताओं को सौ उदाहरण समझाइए। उत्तर लिखेंगे, प्रकृति की देन की दृष्टि से भारत अनुपम है। प्रकृति इस देश पर विशेष रूप से मेहरबान है। यहाँ सभी ऋतुएँ होती है तथा पर्याप्त समय तक ठहरती हैं। प्रत्येक ऋतु में उसके अनुकूल फल फूल उत्पन्न होते हैं। यहाँ धूप और वर्षा का संतुलन रहता है। इस कारण भूमि पर भूमि पर नई नई फ़सलें पैदा होती हैं और वह हरी भरी रहती हैं। पर्वतों के राजा हिमालय का सौंदर्य कवियों को सदा प्रेरित करता रहता है। भारत की नदियों को मोक्ष प्रदान करने वाली मानते हैं। यहाँ बनावटी ताप तथा प्रकाश की ज़रूरत नहीं होती। भारतीय विद्वान वनों में तपोभूमि बनाकर रहते हैं। वृक्षों में पानी देना धार्मिक कार्य माना जाता है। सूर्य और चंद्रमा के नित्य दर्शन करना और अर्घ देना अच्छा माना जाता है। इससे निश्चित उद्देश्य की पूर्ति होती है। पेड़ पौधे, लताएँ, पशु पक्षी आदि तपोवनों के अंग माने जाते थे। इन सभी प्राकृतिक जीव जंतुओं को मनुष्य के समान ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ये चारों प्रश्न आप अपनी हिंदी की उत्तर पुस्तिका में सुंदर शब्दों में दिनांक लगाकर करेंगे। धन्यवाद।